नमस्कार बागवान भाइयों, MSC Apple Orchards YouTube channel में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की ये वीडियो हम उन बागवान भाइयों के लिए लेकर आए हैं जिनकी हाइट लगभग 4000 से लेकर 7000 फीट की है, यानी लोअर बेल्ट से लेकर मिडिल बेल्ट के लिए आ, आप कौन सी वैरायटी लगाएं और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाएं। इससे संबंधित आज की हमारी ये वीडियो है जिसमें हम आपको टॉप फाइव ऐसी सेब की किस्में बताएंगे जिसे आप अपने ऑर्चर्ड में लगा सकते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए लास्ट तक, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही दबाएं नोटिफिकेशन बेल ताकि आपको हमारे हर वीडियो की अपडेट मिलती रहे सबसे पहले। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, आज की इस टॉप फाइव लिस्ट की जो हमारी सबसे पहली वैरायटी है वह है jeromine. jeromine दोस्तों early high colour strain variety है जो कि early red one apple variety के म्यूटेशन से बनी है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि इसका सेब जब मटर के दाने के आकार का हो जाता है तब से ही इसमें रंग आना शुरू हो जाता है और अखरोट के आकार तक इसके पूरे फल में रंग पूरी तरह से आ जाता है और फल पूरी तरह लाल हो जाता है। बात करें इसके elevation की तो आप इसे 5500 से लेकर 6500 तक की हाइट में लगा सकते हैं। harvesting में दोस्तों आप इसे 25 जुलाई से लेकर 15 अगस्त तक इसकी harvesting कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद हमारी जो अगली वैरायटी है वह है scarlet spur 2। यह एक अमेरिकन Sami spur वैरायटी है जिसे हिमाचल में 2008 में लाया गया। बात करें इसके elevation की तो इसे लगभग 4000 से लेकर 6500 तक की हाइट तक लगाया जा सकता है। harvesting में दोस्तों आप इसे 25 जुलाई से लेकर 15 अगस्त के मध्य कर सकते हैं। अब बात करते हैं नंबर तीन जो कि हमारी अगली वैरायटी है, red velox. यह वैरायटी इटली की क्रीबा नर्सरी से आई है। इसे रेड डिलीशियस टेंडर वैरायटी के म्यूटेशन से बनाया गया है। कलर की बात करें तो इसका कलर डार्क रेड है।
यह भी एक early high colour strain variety है, यानी जब इसका सेब का आकार मटर के दाने के बराबर हो जाता है तब से इसमें रंग आना शुरू हो जाता है और वालनट साइज़ तक पहुंचते समय ही इसका पूरा फल डार्क रेड में परिवर्तित हो जाता है। elevation की बात करें दोस्तों तो आप इसे 5000 से लेकर 7000 फीट तक की हाइट तक लगा सकते हैं। harvesting में दोस्तों आप इसे अगस्त से लेकर सितंबर के मध्य में कर सकते हैं। इसके बाद हमारी अगली वैरायटी यानी नंबर टू पे जो हमारी अगली वैरायटी है वह है Adam spur. दोस्तों Adam spur भी एक अमेरिकन वैरायटी है। यह साइज़ में बड़ी है और एलोंगेटेड शेप में है, यानी लंबोतरे आकार का इसका सेब है। elevation में दोस्तों आप इसे 5500 से लेकर 7000 फीट तक लगा सकते हैं। इसकी harvesting दोस्तों आप रॉयल डिलीशियस की जितनी भी वैरायटी है उससे लगभग 15 दिन पहले आप इसकी harvesting कर सकते हैं। इस वीडियो में जो हमारी नंबर वन पर वैरायटी है वह है king roat apple variety. King roat apple variety का उदय इटली के साउथ टायरा नामक स्थान से हुआ है, जो एक Sami spur वैरायटी है जिसमें बीम काफ़ी जल्दी बनता है। इसके elevation की बात करें तो दोस्तों आप इसे 5500 से लेकर 7000 फीट तक की हाइट में लगा सकते हैं। harvesting दोस्तों आप इसकी 25 जुलाई से लेकर 15 अगस्त के मध्य कर सकते हैं। king roat apple variety में हमने ऑलरेडी ही एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। बागवान भाइयों, इस वीडियो में हमने आपको बेहतरीन टॉप फाइव वैरायटीज़ के बारे में जानकारी प्रदान की। ये सभी पिछले पाँच सात सालों से हिमाचल में काफ़ी फल फूल रही है। इसके अलावा हम आपसे कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी साझा करना चाहते हैं जो इस प्रकार है। बागवान भाइयों, जब भी आप साइनवुड या ग्राफ्टेड प्लांट खरीदें तो पंजीकृत नर्सरी से ही खरीदें। इसके अलावा आप इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखें कि जो भी वैरायटी का आप चयन कर रहे हैं या कर चुके हैं वह आपके एरिया या आपके हाइट के हिसाब से क्या सही है।
आप ऐसी वैरायटीज़ अपने ऑर्चर्ड में ना लगाएं जो अभी बिल्कुल नई है और जिनके ऊपर हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट रिसर्च कर रहा हो। इसके अलावा ऐसी नर्सरी से भी बचें जो इस तरह का दावा कर रही है। आप वही वैरायटीज़ का चयन करें जो पिछले पाँच सात वर्षों में हिमाचल में काफ़ी फल फूल रही है, जिनके बारे में हमने आपको आज इस वीडियो में जानकारी प्रदान की और जो अब तक के पिछले पाँच सात वर्षों में जिनकी परफॉर्मेंस हर क्षेत्र में बेहतरीन साबित हुई हो। तो बागवान भाइयों, ये थी आज की वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही जो बागवान भाई MSc Apple Orchard YouTube channel से अब तक जुड़े हैं उनका हम आभार अभिनंदन प्रकट करते हैं। और जो बागवान भाई हमारी वीडियो देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो उनसे हमारी विनती है कि प्लीज़ वो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि हमारा चैनल ग्रो हो सके और हमारी वीडियो बनाने का मकसद भी पूरा हो सके। तो इसी उम्मीद के साथ बागवान भाइयों मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। जय हिंद, जय हिमाचल।